मुझे लगता है किसी की Personal Life पर बेवजह कमेंट मारना या फैमिली तक जाना और वो करना, वो बहुत प्रोवोकेटिव होता है। पल में तोला पल में मासा दिखाई दूंगी मैं, आप टेंशन मत लो। एमसी स्टैन शेमड़ा बिना कुछ किए जीत गया क्योंकि तेजस्वी बचकानी है बट ठीक है। Hi, this is doctor Bebika और आप मुझे देख रहे हैं tellymasala पर।
Hello welcome to tellymasala, मैं हूं फैजान और आज है मेरे साथ में एस्ट्रो बेबी। जिन जिन्हें ट्रेलर देख लिया है, प्रमो देख लिया है बिग बॉस का, वो तो समझ ही गए हैं और बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट इनके नाम के साथ में इनके काम पर भी बनी हुई है। पूछने वाले हैं इनसे, मिलने वाले हैं। वेल, ओटीटी में जारी हैं सीजन टू के अंदर Bebika Dhurve. Welcome Bebika.
Hello, thank you so much for having me here.
Bebika, सबसे पहले तो यार हम ना बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं आपको अंदर देखने के लिए, और जिस तरीके से मैंने आपको ऑफ कैमरा ही बताया कि मैं पहली बार में पहचान गया एस्ट्रो बेबी कौन है। आपके पास में कितने कॉल्स आ गए हैं अभी तक?
Well, काफ़ी लोगों ने मुझे अप्रोच किया है, मेरे स्कूल फ्रेंड्स और कुछ एक्सटेंडेड फैमिली फ्रेंड्स, सबने का, काफ़ी एक्साइट हो गए वो लोग। और मेरे फ्रेंड्स बेसिकली यूएई में भी हैं अभी, बट दुबई में है, लेकिन दुबई में जियो सिनेमा चलता नहीं है, तो वो डेस्परेट हो रहे हैं, हम तुझे देखे तो कहाँ देखे, तो पता नहीं क्या करेंगे, यूट्यूब पे झान मारेंगे या कहाँ जाएंगे, बट सब देखना चाहते हैं मुझे।
जनरली ऐसा होता है बेबिका कि लोग एपिसोड देखते हैं तब उनको मालूम पड़ता है कि भाई क्या है, हाँ। क्या करने वाले हैं। इस बार क्योंकि पहले से सबको बता दिया गया है, सबने एक दूसरे के एपिसोड मतलब सबके कहीं ना कहीं ग्लिम्स थोड़े बहुत देख लिए हैं, लोगों को मालूम भी पड़ गया है, तो प्रेशर थोड़ा बढ़ गया है क्योंकि आपसे थोड़ा लोगों को उम्मीदें ज़्यादा हैं।
मुझसे उम्मीदें कैसे ज़्यादा है, मैं एक तो सबसे कम रीच है मेरे, तो लिटरली फॉलोअर्स भी सबसे कम है। मैं, मैं तो सोच रही थी कि मुझे तो अपना सच्ची गेम टफन अप करना पड़ेगा और हर एक सेकंड को यूटिलाइज करना पड़ेगा, हर एक मिनट मेरे लिए बहुत प्रेशियस हो गया है घर के अंदर। जैसे ही मैं जाऊंगी अब मेरा pressure build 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 होता जा रहा है
बट लेकिन कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगता है फॉलोअर्स मैटर करते हैं रियलिटी शोज़ के अंदर,
बहुत ज़्यादा, क्योंकि at the end it's all about voting. जनता ही बनाती है, जनता ही गिराती है, तो फॉलोअर्स बहुत मैटर करते हैं। तो मुझे तो ग्राउंड ज़ीरो से सबसे ज़्यादा मेहनत मुझे ही करनी पड़ेगी, क्योंकि सब ऑलरेडी अपना स्टारडम लेकर वहाँ आ रहे हैं, तो उनके लिए तो ये एक पीस ऑफ केक है, पर मेरे लिए नहीं। मैं, मैं सबसे रिलेटेबल हूँ टू the audience. तो स्टैन की भी सिचुएशन में वो काफ़ी जेन्युइन और रिलेटेबल था, लेकिन वो ऑलरेडी एक सुपरस्टार था, उसका ऑलरेडी एक फ़ैन बेस था, तो मुझे पता नहीं इस मामले में क्या होगा। तो मुझे सबसे ज़्यादा सपोर्ट की और प्यार की ज़रूरत है और मैं अपनी तरफ से बेस्ट देना चाहूँगी। हर एक पल मेरे लिए कीमती है।
बट लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा नहीं लगता कि जो फैन बेस नहीं है, जिस तरीके से आपने कहा फॉलोअर्स भी कम है, तो चलिए वो भी मान लेते हैं, एक ये प्लस पॉइंट भी हो सकता है कि लोग जो देखेंगे अब एकदम फ्रेश कंटेंट देखेंगे।
बिल्कुल, वो उनको एक नया नगीना, नया नमूना मिलेगा और उनको मुझ में काफ़ी इंक्विजिटिवनेस होगी और इस चीज़ को एक ब्लेसिंग की तरह लेकर चलना चाहूँगी, इसको एक एडवांटेज की तरह भी लेकर चलना चाहूँगी।
क्यों लगा कि बिग बॉस के ओटीटी सीजन के लिए हाँ करना चाहिए और आना चाहिए?
अ, वैसे तो मुझे बिग बॉस में आना था, आप ओटीटी का हो या टीवी का हो, मुझे मिल जाए वो बहुत बड़ी बात थी। और ओटीटी इनफैक्ट बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है, क्योंकि यहाँ आप अगर अच्छे से उभर गए तो आपको टीवी मिलना आसान हो जाता है। और not just TV, but you can also build your career in Bollywood, in South Indian industry, which I aspire to, and you can move international. I mean, you can do anything. So this is a क्या बताऊँ मैं, एक ब्लेसिंग है, मतलब करोड़ों में से मुझे चुन लिया, देव पावला।
<laughs> पापा ने बहुत सारे लोगों की भविष्यवाणी की है, उन्होंने क्या टिप्स दी आपको कि भाई बेटा तुम जा रहे हो, मैंने ये सबको ये बता कर आया हूँ, अब तुम ये मत करना, अब तुम ये करना, क्योंकि जहाँ तक मैंने उनकी नोटिस, जो उनकी मैंने भविष्यवाणियाँ मैंने नोटिस की है, मैंने आपको बताया भी ऑफ कैमरा कि वो ऑलमोस्ट अभी तक जो हम देखते हुए आ रहे हैं वो सच ही निकली हैं। तो आपको क्या लगता है थोड़ा उनका प्रेशर उन्होंने दिया कुछ कि बेटा तुम ये मत कर लेना या वैसा कर लेना?
मुझे स्ट्रिक्टली कहा गया है कि घर में किसी लड़के के साथ चक्कर नहीं चलाना, किसी के साथ कोई अफेयर नहीं होना चाहिए, किसी के साथ ज़्यादा, अ, ग-, ब-, लड़कों के साथ खासकर हाथ में हाथ डाल के मत बैठना, ये मत करना, वो मत करना। बट दोस्ती तो मैं रखूँगी क्योंकि I, I make a brilliant friend, I make an outstanding friend, तो और वो मैं फॉलो करूँगी। और उन्होंने कहा है कि ज़्यादा झगड़ालू बनकर लोगों को परेशान मत करना, keep humanity, keep your heart clean, this is the advice he gave me.
So आपकी तरफ से कोई लव एंगल, कोई प्यार व्यार ये सब नहीं देखने वाला है, पहले से ही रास्ते बंद करके जा रहे हो आप सारे लड़कों के।
नहीं, नहीं, हाँ, वो लव एंगल तो मेरी तरफ से नहीं होगा। मैं तो किसी से प्यार नहीं कर पाऊंगी, कोई और मुझसे कर बैठे तो that's not my problem.
So दिल तोड़ने वाली हैं अंदर जाके सबके।
यस, तो मत ज- जुड़वाना ही मत मुझसे दिल, क्योंकि टूटेगा।
अगर आपको अगर कोई पसंद आ जाए घर के अंदर, तब आप क्या करेंगी? कई बार होता है ना प्यार तो मतलब अनप्लान्ड होता है कि आपको प्लान नहीं करके जाते, अब अब हो गया तो क्या कर सकते हैं। लेकिन
नहीं, मुझे अपने इंद्रियों पर पूरा कंट्रोल है। मुझे पता है अगर मैंने कुछ सोचा है तो मैं करके रहती हूँ, मैंने कुछ सोचा है नहीं करना है तो नहीं करना है।
अभी तक जितने नाम आए हैं, क्या लगता है कौन सबसे ज़्यादा टफ कंपटीशन देते हुए नजर आ सकता है?
मुझे लगता है हबीबी बहुत टफ और एम्बिशियस है। अ, वो लगता है कहीं और देश का, लेकिन भले ही वो यहाँ पर इंडियन ऑडियंस को ग्रैब करने आया है, बट एम्बिशियस बहुत है। He is not someone who will step back and drive बहुत है उसमें जीतने की। और लड़कियों में टफ कंपटीशन मिलने वाला है। There is one Puri and there is Jiya Shankar, तो she is very famous already and they are carrying their stardom with them on their shoulders. तो मेरे लिए तो सभी टफ है।
किन से सबसे ज़्यादा पंगे होने वाले हैं घर के अंदर जाने के बाद में कि हाँ भाई लग रहा है कि ये बंदा है ना, इससे तो इसकी पर्सनैलिटी है थोड़ी,
uh,
जिससे भिड़ जाऊंगी मैं, लड़ जाऊंगी मैं, या ये मैं हजम ही नहीं कर सकती, मैं ले ही नहीं सकती इसको।
अभी तो फ़िलहाल कहना बहुत अनफेयर होगा, क्योंकि अंदर जाके इंसान को और बेहतर आप करीबी से परखो तो बेहतर होता है। तो अभी मैं कमेंट नहीं करना चाहूँगी, मिलकर बताएंगे। बट काफ़ी लोग, मैं डिसअपॉइंट हुई हूँ उन्होंने जैसे लोगों को एक्सेप्ट किया। एक इन्फ्लुएंसर या यूट्यूबर भी है, अ, और एक, हाँ वो है, एक और है, अ, जो उनका प्रोमो में भी he was dancing in the mud.
फुकरा इंसान, Falaknaz,
नहीं, लड़की नहीं है यार।
लड़का,
हाँ, लड़की क्यों मड में नाचेगी?
फिर कौन बताओ?
वो था कोई तो जो कीचड़ में लोटपोट हो रहा था।
ओ पुनीत सुपरस्टार।
हाँ, तो वो मुझे लगा कि वो बहुत, वो ना भंग कर देगा शांति घर में।
उनके उनके वीडियोस देखे आपने पहले?
नहीं, मैंने वायरल होते हुए कुछ इसकी रील देखी होगी, बट मैंने पूरे, मैं ज़्यादा देखा नहीं है। बट वो इंट्रो ही अजीब था, मैं बोला ये क्या है।
बाबा रे, I don't think I talk much to that person, but but उसका थोड़ा अंदाज़ा लगा है मुझे पर्सनालिटी का, वो भंग करेगा शांति घर में
खतरनाक होने वाला है बाद में।
ये। और उसको नहीं है अपनी ज़बान पे कंट्रोल, उसको अपने माइंड पे और ज़बान पे कंट्रोल नहीं है। उसका गुस्सा सबसे बुरा है घर में।
बेबिका, अगर आपकी अगर हम गुस्से की बात करें तो कितना गुस्सा आपको आता है और क्या लगता है कि हाँ भाई इस बंदे ने ये चीज़ छेड़ दी या ये कह दिया तो यहाँ पे तो मतलब मुझे कोई रोक नहीं सकता?
वेल uh, well, uh, मुझे लगता है किसी की Personal Life पर बेवजह कमेंट मारना या फैमिली तक जाना और वो करना, वो बहुत प्रोवोकेटिव होता है और वो मुझे भी बर्दाश्त नहीं हो पाएगा। और आप एक दूसरे को इतने अच्छे से जानते नहीं हो, आप बिग बॉस के घर में कंटेस्टेंट्स की तरह आए हो, कॉम्पिटिटर्स की तरह कम्पीट करो, कॉन्टेस्ट में, में हिस्सा लो, जीतने की चाह रखो, निकलो बाहर, पर्सनल लाइफ में मत जाओ। तो वो मुझे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होगा। और जो इनह्यूमेन एटीट्यूड रखता है, जिसके अंदर इंसानियत ना हो, जो बुली करने की कोशिश करे या नार्सिसिज्म रख रहा है, ये मुझे बर्दाश्त नहीं होगा। वो मेरे साथ हो किसी और के साथ भी हो रहा है, उसमें भी मैं कूद पड़ूंगी, क्योंकि मुझे पता है मेरा नेचर, आ बैल मुझे मारूँ मैं।
कई बार ऐसा होता है कि बिग बॉस के अंदर आपके जुड़े हुए या पास्ट के आपकी कुछ कंट्रोवर्सीज रही हो या आपके कुछ दोस्त ऐसे रहे हो या जो जिनके साथ में आपके रिश्ते ठीक ना हो उनको भी साथ में लाया जाता है। अगर आपके साथ में भी कोई अगर ऐसा कोई दोस्त आ गया या जो कभी दोस्त था,
अरे तो बहुत अच्छी बात है, जहाँ मैं पर्सनल लाइफ में वो खुन्नस नहीं उतार पाई, वहाँ पर तो मज़े ले लेकर उतार दूंगी। सच्ची मेरे, मुझे मौका मिल जाए कि मैं अपने मन की भड़ास उतार पाऊँ, तो मैं उस मौके की फिराक में रहूँगी। मुझे डर नहीं है किसी का, I am fearless. मुझे सिर्फ मेरे बापू का डर है, बाकी किसी के बाप से डर नहीं है।
क्या उन्होंने वर्ड्स बोले हैं अभी कि मतलब, और क्या लगता है कि उनकी तरफ से एक तो उन्होंने आपको हिंट दे दी भाई लव एंगल नहीं चाहिए, बिल्कुल नहीं चाहिए, लेकिन ये ज़रूर चाहिए, वो क्या चीज़ है?
नहीं चाहिए, जीत कराना।
जीत कराना है, उन्होंने बोला। कुछ भविष्यवाणी बताई, क्योंकि हमने जो प्रोमो देखा उसमें आप आशीर्वाद लेती हुई नजर आ रही हैं कि बाबा मैं जा रही हूँ बहुत दूर।
जी। मैं आपको सच बताऊं तो एस्ट्रोलॉजी का एक बहुत ही इंटेग्रल रूल होता है, आप कभी भी अपने घर वालों का या अपना नहीं बता सकते। तो उन्होंने मेरे बारे में लिटरली कुछ नहीं बताया, लेकिन मैं चाहती हूँ कि सलमान सर मेरी भविष्यवाणी करें, क्योंकि मुझे लगता है उनके अंदर वो सारी खूबी है एक इंसान को परखने की, in and out, and they can predict who can have you know the right time in their life. तो मैं, मुझे, मैं दुनिया को पढ़ती हूँ, मेरे पिताजी दुनिया को पढ़ते हैं, मैं चाहती हूँ सलमान सर मुझे पढ़े।
इस बार बेबिका के फैंस उनको क्या पढ़ पाएंगे उनके अंदर उस सीज़न में जाने के बाद में? ओटीटी में तो जा ही रहे हैं, आप धमाल करेंगे क्या, मतलब कौन सी साइड उनको ज़्यादा देखने को मिलेगा?
हाँ,
लड़ाकू वाली, रोमांटिक वाली, प्यार वाली, दोस्ती वाली?
सब, सब, क्योंकि मैं पूरा पैकेज हूँ, क्योंकि मैं इतनी वर्सेटाइल हूँ। आप मेरी पर्सनल लाइफ देखिए, मैं अलग-अलग तरह के प्रोफेशन साथ में जगल करती हूँ और बड़ा इजीली जगल करती हूँ, तो आपको वो सारे मिश्रण पल में तोला पल में मासा दिखाई दूंगी मैं, आप टेंशन मत लो, फुल ऑन एंटरटेनमेंट.
अब तक के सीज़न में कौन आपका फेवरेट रहा है?
MC Stan, Shemda, <laughs> and then Sidharth Shukla, loner wolf, and Rubina, because she was very fearless. उसने अपनी पर्सनल लाइफ इतना ओपनली डिस्क्लोज किया, कोई ना करे अपने हस्बैंड के बारे में, अपनी मैरिज के बारे में।
या रिलेशनशिप के बारे में
जिगरा चाहिए, जिगरा चाहिए, कोई नहीं करता। एंड then even तेजस्वी बचकानी है बट ठीक है, बैठ के घंटों बातें कर सकते हो उससे, दिल खोल के बातें कर सकते हो।
सबसे ज़्यादा ये ये जो आपने नाम बताया, किससे ज़्यादा रिलेट कर पाते हो आप?
एमसी स्टैन, क्योंकि वो भले ही पॉपुलर था, मैं तो पॉपुलर भी नहीं हूँ, लेकिन वो पूरा ऐसे ग्राउंड ज़ीरो से उसने पूरी प्रोफाइल शुरू से अंत तक बनाई है। बट उसका एडेड एडवांटेज था, वो अपनी पूरी टोली लेकर आया था।
बट लेकिन उनके ऊपर भी कई सारे लोगों ने बहुत सारे आरोप लगाए थे, जिसमें से अर्चना एक थी, उन्होंने कहा भाई ये तो बंदा दिखता ही नहीं है, ये बंदा कुछ करते नहीं और ये या
इनएक्टिव है, बट मैं एक्टिव रहूँगी क्योंकि मैंने एमसी से सीखा, तो मैं सीख
कि कहाँ बोलना है कहाँ चुप रहना है।
उससे सीखा है मैंने। तो वो for the sake of it बैठा था, बिना कुछ किए जीत गया क्योंकि लोगों का प्यार उसके साथ था। वो अनइंटेंशनली एंटरटेन कर देता था बिना चाहे, तो उसमें डेस्परेशन नहीं था। You know, मुझे अच्छे, ऐसे लोग अच्छे नहीं लगते जिनके अंदर पूरा जीतने का और किसी को हार्म करने का डेस्परेशन होता है। वो इविल साइड आ जाता है, मेरे अंदर वो इविल साइड नहीं है और वो बंदा इविल नहीं है एमसी स्टैन, तो इसीलिए मैं रिलेट कर पाती हूँ।
तो घर के किस कोने में आप सबसे ज़्यादा नजर आने वाली हैं? कोई ऐसा जो अभी तक आपने पास्ट सीजन में देखा कि हाँ भाई यहाँ मैं किचन में ज़्यादा बैठूंगी?
किचन, खाओ खिलाओ खाओ खिलाओ बस।
देखा? सो, इस सीजन की अर्चना कह लें आपको?
पर मेरी आवाज़ वैसी नहीं है भैया, मेरी काफ़ी सुरीली मोरनी वाली आवाज़ है, तो और, मतलब इरिटेटिंग नहीं रहूँगी मैं, काफ़ी कॉर्डियल रहूँगी।
जी। लास्टली जाते जाते बिग बॉस के अंदाज में क्या कहना चाहेंगे आपकी ऑडियंस से अब?
आपकी बेबिका आपके दिलों पर राज करना चाहती है और आप ही में से उभरी है। मुझे सबसे ज़्यादा सपोर्ट दीजिए, सबसे ज़्यादा प्यार दीजिए, क्योंकि मुझसे ज़्यादा रिलेट आप किसी से नहीं कर पाएंगे।
बिग बॉस के अंदाज में बोल दो एक बार, बिग बॉस के घर में जा रही हो।
बिग बॉस चाहते हैं कि जनता सबसे ज़्यादा प्यार और सपोर्ट एस्ट्रो बेबी पर बरसाए, क्योंकि उसे मैंने अपनी बेबी माना है और अपनी सारी संपत्ति उसके नाम कर दी है। धन्यवाद।